नमस्कार दोस्तों, इनकी वर्तमान आयु 44 इयर्स है। इन्होंने बताया, पर मैंने जो इन्होंने डेट ऑफ बर्थ लिखी थी वो हिसाब से रनिंग एज 45 के आसपास है। इन्होंने काफ़ी संघर्ष किया अपने जीवन में, बहुत सारी राहु रेखाओं ने काटा है, जीवन रेखा पर भी यव साइन थी, बहुत ज़्यादा संघर्ष था। राहु रेखाओं के हिसाब से अगर गिने तो इनका संघर्ष पूरा होते हुए दिख रहा है, पर बहुत ज़्यादा ग्रोथ के लिए अभी 2-4 साल और इनको इंतजार करना होगा, तब जाकर इनको जो ये डिज़ायर ग्रोथ हम अपने मन में पाल कर रखे हैं वो इनको मिलनी शुरू होगी। बहुत ज़्यादा और तकलीफ उठाते, उठाते थे, पर इनके सन माउंट पे छोटी-छोटी 2 से 3 सन मछली आ गई, यानी फिश साइन आ गई, तो ये कहीं ना कहीं थोड़ी सी राहत वाली, राहत वाली जीवन रही। नहीं तो इस तरह की राहु रेखा इनको बहुत ज़्यादा परेशान करती थी। तो कहीं ना कहीं लकी भी है, पर मैं कहूँगा अनलकी ज़्यादा है। इस पाम को देखें तो यहाँ पर एक सीधी गोलाकार धनुषाकार रेखा बन रही है, तो ऐसे लोग समझदार होते और जीवन में जो अपॉर्चुनिटी आती है उसे ग्रैब करके आगे बढ़ते। ये पाम स्क्वेरिश है, व्यक्ति मेहनती होता है और मेहनत करके अपने जीवन को सक्सेसफुल बनाता है। फर्स्ट फैलेंज बहुत बड़ा नहीं है, मध्यम से छोटा है और नुकीला थोड़ा सा कम है, तो इधर उधर ध्यान भटकता भी होगा और इतनी ज़्यादा जिद भी नहीं होती व्यक्ति की जब ये फैलेंज थोड़ा सा छोटा होता है। और इस फैलेंज को देखें तो ये मध्यम टाइप का है, जहाँ लॉजिक की ज़रूरत है वहाँ लॉजिक यूज़ किया, जहाँ चुप रहने की ज़रूरत है चुप रहे। और अंगूठा मांसल कम है, तो कॉम्प्रोमाइजिंग नेचर व्यक्ति का रहता है। जुपिटर की उंगली थोड़ी सी बैंड हो रही है तो व्यक्ति में धार्मिक भावना रहती है। और ये सूर्य की उंगली से थोड़ी सी बड़ी लग रही है मुझे, इक्वल होगी तो ठीक है, अगर थोड़ी सी भी बड़ी होती है तो ईगो प्रॉब्लम आता है। यहाँ पर समझ में नहीं आ रहा है, मेरे हिसाब से फोटोग्राफ्स के हिसाब से थोड़ी सी बड़ी लग रही है, पर मैं लाइन खींच रहा हूँ तो लगभग सामान्य सी लग रही है दोनों उंगलियां। ये उंगली अगर थोड़ी सी भी हटके चलती है तो ऐसे लोगों के विचार डिफरेंट होते हैं हर सब्जेक्ट में, कोई भी सब्जेक्ट हो उनमें इनके जो विचार होते हैं वो डिफरेंट होते हैं, चाहे वो राजनीतिक हो, सामाजिक हो, दुनिया में जितने सब्जेक्ट हैं। और कभी-कभी तो इतनी अच्छी बातें बोल देते कि हम आश्चर्यचकित होते हैं कि व्यक्ति इतना सोच कैसे सकता है डिफरेंट।
और ये उंगली फर्स्ट फेलाइन तक नहीं पहुंची तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट, ये सारी चीज़ों में व्यक्ति एक्सपर्ट होता है। और यहाँ पर देखें तो ये मनी ट्रायंगल इनके हाथ में बना हुआ है, तो मनी मैनेजमेंट में तो कमज़ोर नहीं होंगे। ठीक है, इनको तकदीर के हिसाब से राहु रेखाओं ने परेशान किया है। अब इनके क्लोजअप पर चलने के पहले इनकी फिश साइनों पर नज़र डाल लेते। एक इस फोटोग्राफ में मुझे शो हो रही है जो उस कलर किए हुए पाम में नहीं शो हो रही है, वो है यहाँ पर एक फिश साइन यहाँ पर है और दूसरी एक यहाँ पर है। यहाँ पर डबल में है, यानी एक छोटी भी है और साथ में एक छोटी और, ऐसे करके ये एक बन रही है। एक यहाँ पर है, एक यहाँ पर है और एक आध और कहीं होगी तो जो फोटोग्राफ में नहीं आई या मेरे तीन से चार इनके हाथ में छोटी छोटी फिश साइन है, तो ये एक प्लस पॉइंट रहा जीवन में। नहीं तो ये बहुत ज़्यादा तकलीफ़ों का सामना करते थे। तकलीफ़ें तो उठाई होगी, पर जितनी उठाई है उससे कई गुना ज़्यादा ये तकलीफ अपने जीवन में उठाते थे। अब इनके क्लोजअप की ओर चलते हैं। बुध पर्वत पर एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, और बुध पर्वत भी अच्छा है। तो ऐसे लोग स्पष्ट वक्ता होते, वाणी इनकी अच्छी होती है, दो चार भाषाओं के जानकार होते, ये सारा एडवांटेज व्यक्ति को मिलता है। और बिजनेस सेंस भी अच्छा होता है। यहाँ पर एक यश की साइन काफ़ी क्लियर कट है। इतने संघर्षों के बावजूद भी ये जब साइन होती है तो कहीं ना कहीं यश हमें प्राप्त होता है। तो ये भी एक एडवांटेज है इनके हाथ में। बाकी दो से चार लाइनें चल रही है तो मल्टी टैलेंटेड व्यक्ति होता है और ये लाइन व्यक्ति को संघर्ष ज़्यादा कराती है, मेहनत ज़्यादा कराती है। यहाँ पर विद्या रेखा भी बनी है तो व्यक्ति के जीवन में बेसिक समझ अच्छा खासा रखता है और बेसिक समझ के कारण व्यक्ति अपने जीवन में उन्नति भी करता है और लोग पूछ पूछ कर काम करते हैं। शनि पर्वत एकदम फ्लैट है तो आलस क्या होता है व्यक्ति को पता ही नहीं होता। एक खासियत ये, एक जुपिटर की ओर जाती हुई रेखा है, ये व्यक्ति को चार लाभ दे सकती है।
सरकारी लाभ, पॉलिटिकल लाभ, ससुराल पैसे वाला या शादी के बाद ससुराल पैसे वाला होता है, और जो भी कार्य करता है बड़े स्तर का करता है, चाहे जॉब भी करे तो बड़े स्तर पर पहुंचता है, और व्यक्ति अगर खुद का भी काम करे तो बड़े स्तर का काम करता है। एक दो लाइनें इनकी सूर्य पर्वत की ओर भी जा रही है, तो ऐसे लोगों को या तो विदेश से धन प्राप्ति के योग बनते बुढ़ापे में, या आया जैसा कार्य, यानी किसी और के प्रोडक्ट को सेल करना या किसी और के प्रोडक्ट को सेवा देना, तो दो में से कोई ना कोई एक कार्य इनके जीवन में इन रेखाओं के द्वारा होगा। और बुढ़ापे तक कंटिन्यू रेखा है, इनका सर्टन एज तक संघर्ष रहेगा। वो मैं धन रेखा पर आऊँगा तब उसके बारे में डिस्कस करूँगा। जुपिटर माउंट इनका अच्छा नहीं है। जब आपका इस तरह का जुपिटर माउंट हो तो पारिवारिक और सांसारिक समस्याएं रहती है। सांसारिक समस्याओं से तभी शांति मिलती है जब आपको सर में एक बार जोर से लगाओ बचपन में, जो अभी भी याद हो और थोड़ा थोड़ा सर दर्द रहता हो, तो ही आपको सांसारिक समस्याओं से शांति मिलेगी, नहीं तो दोनों समस्याएं रहती है। मैं इसका उपाय दे दूंगा। एक अच्छा सा लाइन बनी हुई है, एक टाइप की गुरु वलय है ये, तो ऐसे लोग धार्मिक होते, मल्टीपल इनकम के स्रोत क्रिएट होते, प्लस सेवाभावी होते, पामिस्ट्री एस्ट्रोलॉजी इस तरह से ध्यान जाता, और ऐसे लोगों को बुढ़ापे में ज़्यादा स्पिरिचुअल बनते हुए देखा है। अगर पढ़े लिखे होते तो स्पिरिचुअल बनते, और कम पढ़े लिखे हो तो धार्मिक बनते, यानी मंदिरों में। अब दोनों का मतलब एक ही है, नो डाउट आप लोग कमेंट्स में लिखोगे कि दोनों का मतलब यही है, पर पढ़ा लिखा आदमी स्पिरिचुअल बनता है तो पढ़े लिखे लोगों के शरण में जाता है, वो मंदिरों में नहीं जाता। वो जो पढ़े लिखे धर्मगुरु है उनके शरण में जाता है, और पढ़ा लिखा ना हो तो वो मंदिरों के शरण में जाता है। अच्छा खासा समय बुढ़ापे में ये लोग मंदिरों में काटते या धर्म गुरुओं के पास काटते जो पढ़े लिखे हैं। मैं बार बार नाम लेना नहीं चाहता, इस तरह के दो चार लोग हैं पढ़े लिखे। अंदरूनी मंगल पर देखें तो थोड़ी लाइनें हैं, ये व्यक्ति को चिंतित स्वभाव देती है, पर इतनी सारी राहु रेखाओं से गुजरे हो तो व्यक्ति का चिंता रहना जायज है।
अगर इन चिंता रेखाओं से बचना है, यानी कहीं ना कहीं रिलैक्स चाहिए, तो भोलेनाथ के मंदिर पर जल चढ़ाइए और मेडिटेशन करिए, ये रेखा थोड़ी सी कमज़ोर पड़ जाएगी। भारी मंगल पर यह रेखा व्यक्ति को दो तरह का नुकसान देती है, या तो भाई की ओर से, पिता की ओर से, या जीजा की ओर से कभी न कभी आर्थिक नुकसान का सामना करना पड़ता है, या रेवेन्यू डिपार्टमेंट के जो ऑफिसर होते हैं कोई भी सरकार के, उनके द्वारा हमारे जीवन में डिस्टर्बेंस आता है। तो दो डिस्टर्बेंस में से कोई भी एक डिस्टर्बेंस व्यक्ति के जीवन में आता है जब इस तरह की रेखा हो। और अंदरूनी मंगल काफ़ी अच्छा है, तो ऐसे लोग साहसी होते हैं, संकट के समय हिम्मत से सामना करते हैं। चंद्र पर्वत पर देखें तो जीवन रेखा से एक दो शाखाएं इस तरफ जा रही है, तो ऐसे लोगों को विदेश जाना भी अवसर मिल सकता है या मिलता ही है। और चंद्र पर्वत मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छा है, तो पानी अच्छा लगता है, दूध से बनी वस्तुएं अच्छी लगती है। सेकंड, अच्छे परचेसर होते, वैल्यू फॉर मनी परचेस करने वाले होते, नई नई चीज़ें करने का शौक होता है। अब फिश साइन वाले के हाथ में अगर मनी ट्रायंगल न भी हो तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, पर अच्छी खासी बुध रेखा है और दो तीन टुकड़ों में आगे बढ़ रही है, पर ये इसके द्वारा एक मनी ट्रायंगल जरूर बन रहा है। तो इसका एडवांटेज इनको जीवन में एक तो राहु रेखाओं के कारण भी मिला है, यानी इस तरह की राहु रेखा काटती और मनी ट्रायंगल हो तो भी आदमी को कम नुकसान होता है, और फिश साइन हो तो भी कहीं ना कहीं बचाव होता है, पर उससे संकटों का सामना तो करना ही पड़ता है। शुक्र पर्वत पर ऐसी कोई कमी नहीं है कि जिसका मैं जिक्र करूं, व्यवस्थित शुक्र पर्वत है। हाँ, यहाँ पर फोर्क जरूर बन रहा, ये व्यक्ति को यात्राएं ज़्यादा करवाता है। और शुक्र पर्वत जब आपका अच्छा होता है तो व्यक्ति अच्छे कपड़े पहनता है, अच्छी तरह रहता है, पर सब्जेक्ट टू पैसा, जब पैसा कमाता है तब अच्छा रहता है। पैसा कमाने का शौक भी होता है और खर्चने का भी शौक होता है, तो ये सारा एडवांटेज व्यक्ति को मिलता है। अब हृदय रेखा को भी देखें तो हृदय रेखा शुरुआती दौर में जुपिटर से आगे बढ़ रही है, तो शुरुआत में ये थोड़े से आदर्शवादी होंगे, आदर्शों पर चलने वाले होंगे, पर ये जैसे ही उनतीस तीस के समय आया होगा इनके जीवन में, यहाँ से इनकी मानसिकता चेंज हो गई होगी और इनको सुबह उठते ही पैसा सूझता होगा, कामुक भावना देती है ये लाइन। और तीसरी चीज़ रहती है कभी-कभी फिजिकल बनते, यानी हाथ पैर उठाते। और ये लाइन एक दो लाइनें नीचे ये माँ बाप की सेवा करने वालों के हाथ में होती है और एक दो लाइन फ्लैट लाइन है, तो व्यक्ति दुखी भी हो तो थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है। और हृदय रेखा थोड़ी सी डार्क है तो व्यक्तिगत जीवन इतना उत्तम तरीके से नहीं जी पाता, कोई ना कोई झंझटें जीवन में लगी रहती है।
अब इनकी माइंड लाइन को देखें तो दोनों के बीच में गैप है। जब गैप होता है तो व्यक्ति जिद्दी होता है, किसी के कंट्रोल में काम करना उसे पसंद नहीं होता। एक तो चीज ये हो गई। पर जिम्मेदारियों से कभी भागेंगे नहीं। जब परिवार वालों को जरूरत पड़ेगी तो सबसे पहले ये खड़े रहते हैं, दोस्तों के साथ भी सबसे पहले ये खड़े रहते हैं, और जैसे ही काम पूरा हो गया वहां से निकल जाएंगे। तो ये एक खासियत होती है इनमें। और जिनकी माइंड लाइन जुपिटर से शुरुआत होती है वो बहुत ज़्यादा महत्वाकांक्षी होते हैं और अपनी महत्वाकांक्षा पूरी भी करते हैं। और ये चलकर एंड में ये माइंड लाइन ऊपर की तरफ देख रही है बुध पर्वत की ओर, तो कोई ना कोई ऐसा लक्षण होता है इनमें जो पैसा खींच कर लाता है। पैसा कमाने का कोई ना कोई अच्छा लक्षण इनमें पाया जाता है जिनकी माइंड लाइन ऊपर की तरफ चलती है। और अगर ये लाइन पैरेलल चलती है यहाँ पर, तो ऐसे लोगों को नींद से रिलेटेड इश्यू रहते हैं जीवन में। अब यहाँ पर देखें तो सबसे पहले ऊपर वाली एज को हम काउंट नहीं करते क्योंकि ये 44, 45 के आसपास के है, तो ये लगभग इस पीरियड में एक राहु रेखा ने काटा 28, आ, 29, और 28 से एक यव साइन है जीवन रेखा पर। ये कम से कम 7 साल की, छः, छः साल की यव साइन है, यानी 28 से 6 लगभग 34 के आसपास तक इन्होंने जीवन में बंधन फील किया होगा। कहीं ना कहीं व्यक्ति ऐसा फील करता है जैसे किसी ने लगाम तान के रखी हो। तो एक तो चीज ये हो गई। सेकंड चीज, जीवन रेखा का यव साइन पेट की तकलीफ देता है। उस पीरियड में इनको कोई ना कोई पेट से रिलेटेड इशू भी रहा होगा। कई लोगों को हैवी जॉइंटिस होता है, किसी को बड़े आंत की बीमारी होती है, बहुत तरह की तकलीफ है पेट की, अलग अलग लोगों को अलग अलग होती है। ये भी लंबा चौड़ा सब्जेक्ट है, पर मेरा कभी मेडिकल पामिस्ट्री में इतना ध्यान नहीं गया तो मैं बहुत ज़्यादा जानकारी नहीं रखता हूँ। हाँ, जीवन रेखा पर कुछ उतार चढ़ाव रहा तो मैं थोड़ी सी एक अंदाजा आ जाता है कि व्यक्ति कहाँ तक बीमार रह सकता है। इसके अलावा ज़्यादा जानकारी मुझे मेडिकल पामिस्ट्री की नहीं है। तो एक चीज़ ये हो गई। और एक 29 के आसपास, उसके पहले भी छः, छः साल पहले कोई ना कोई तकलीफ आई होगी, और ये 29 को एक राहु रेखा ने काटा। उसके बाद इनके जीवन में कंटिन्यू राहु रेखा है, 31, 32, Thirty six, thirty seven, thirty eight, thirty nine, forty one, forty two और ये फोर्टी फोर जो वर्तमान में चल रही है। अब प्लस पॉइंट ये है कि जो मार चल रहा था राहु रेखाओं का वो आगे चलकर बहुत कम हो गया। ये बहुत बड़ा एडवांटेज है। ठीक है, है छोटी छोटी राहु रेखाएं जरूर है, 48 में है और एक 49 में भी है, पर ये कोई 48 और 50 के आसपास है। ये कोई बहुत बड़ी राहु रेखाएं नहीं है, यानी बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस नहीं आने वाला जीवन में। जो हैवी डिस्टर्बेंस था वो ये जैसे राहु रेखा पूरी होगी इनको मन की शांति मिलेगी, क्योंकि राहु रेखा है हमें मन की शांति को छीनती है, हमें नेगेटिव फीलिंग देती है, जीवन के प्रति बहुत डर का माहौल बनता है। तो ये सारी चीज़ें व्यक्ति के जीवन में रहती है। एक मैंने विस्तृत वीडियो बनाया है, पर चाह रहा हूं कि मैं सरकार पामिस्ट्री में राहु रेखाओं के बारे में और ज़्यादा विस्तृत एक वीडियो बनाऊं, क्योंकि बहुत सारी जानकारी मैंने अभी तक इस चैनल पर भी नहीं दी है और ना मैंने दूसरी चैनल पर भी दी है। तो चाह रहा हूं कि मैं बहुत विस्तृत जानकारी दूं। तो ये एक कंडीशन है और उसके बाद कोई हैवी राहु रेखाएं नहीं है, तो ये बहुत बड़ा प्लस पॉइंट इनके जीवन में है। और कोई भी व्यक्ति जब प्रॉब्लम सॉल्व होते हुए आता है मेरे पास तो थोड़ी ज़्यादा खुशी होती है कि कहीं ना कहीं हमें यश का यश मिलेगा। और ये जीवन रेखा के बारे में बता ही चुका हूं। अब इनकी जो फेट लाइन है उस पर चलते हैं। 34 तक तो इनको वो जीवन रेखा का यव साइन परेशान कर रहा होगा। इनकी 34 तक इतनी भी धन रेखा खराब नहीं थी। हाँ ठीक है, उस पर कट लगे, एक 32 के आसपास कट लगा, एक 35 या 34 के आसपास लगा, एक 37 के आसपास लगा। पर यहाँ से इनकी धन रेखा कोई बदलाव आया होगा इनके जीवन में, 36 से बदलाव आया इनके जीवन में, और यहाँ तक ये धन रेखा इतनी सुंदर नहीं है। अप टू ये जो मेन धन रेखा है वो ज़्यादा डिस्टर्बेंस 48 तक है, और 48 तक ज़्यादा डिस्टर्बेंस गिन सकते हैं, ऊपर तक तो नहीं गिन सकते। 48 तक ये धन रेखा इतनी दमदार नहीं है और उस पर भी कट लगते ही जा रहे हैं। और ये भी कट लगभग 44 45 के आसपास ही लगा है धन रेखा पर, और ये लगभग 48 49 तक ये धन रेखा साथ नहीं दे रही है, तो कहीं ना कहीं एक्सपेंस लेवल ज़्यादा रहता है। अब फिश साइन है तो ये बचे हुए हैं।
एक और धन रेखा इनकी शुरुआत हुई है, ये लगभग 43 44 के आसपास शुरू हुई है, पर दो तीन साल ये भी कहीं ना कहीं इस पर भी मार पड़ रहा है, कोई ना कोई रेखा इधर भी काट रही है, पर ये रेखा लगभग 46 से अच्छी चलकर सीधी जा रही है और बाद में बुढ़ापे में ये भी रेखा अच्छी है। तो इनका जो प्रॉब्लम है अगर देखें तो एक लाइन में लाइन पर 48 तक कहीं ना कहीं ग्रोथ कम मिलेगी, दूसरी जो लाइन है उसमें 46 से ग्रोथ मिलनी चालू हो जाएगी। और ये इन्वेस्टमेंट की लाइन है, तो कोई ना कोई इन्वेस्टमेंट इनको जीवन में एक 53 में होगा और एक 54, आ, एक 52 में होगा और एक 54 में होगा, और ये अच्छी खासी चलकर आगे बढ़ रही है। बाकी सारी धन रेखा बाद में अच्छी ही है, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो जो पेन था मेजर राहु रेखा का, वो इनका लास्ट ये राहु रेखा है जो स्ट्रांग थी। उसके बाद एक दो है पर वो बहुत मामूली है। इन्होंने जितना वार सहन किया उसमें तो इनको पता भी नहीं चलेगा कि कोई दुख आया, इतनी छोटी है। तो ये एक प्लस पॉइंट है। और धन रेखा के बारे में मैं बता चुका हूं पूरा विस्तार से। तो आशा रखता हूं इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे। और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।